Anti Sports MK 1200 Mini सबसे सस्ता 60% Mechanical Gaming Keyboard तो इसको बड़े तरही से टेस्ट करेंगे इसको रिव्यू करेंड आपको बताएंगे कि आपको Anti Sports का MK 1200 Mini लेना चाहिए या फर नहीं सबसे सस्ता 60% Mechanical Gaming Keyboard है पाकी हम कुछ ऐसी कमाल कमाल की वीडियोस बनाते रहते हैं अगर आप चैनल के उपर नहीं आगे है तो आप चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हो शुरुआत करेंगे सबसे पहले इसकी Unboxing से Box देखो कुछ ऐसा है यहाँ पर Anti Sports की Branding mentioned है MK 1200 Mini यहाँ पर लिखा हुआ है and यह Red Switches के साथ में आता है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है Detachable Type-C C Cable वगरा सब कुछ आपको दिखाएंगे बागी Box के पीचे थोड़े बहुत इसके कुछ functions mentioned है जल्दी से Box खोल लेते हैं अब जैसे ही आप Box कोलते हो तो यहाँ पर Box के अंदर आपको सिर्फ दो ही चीज़े मिलती है एक है आपका यह Keyboard and एक है Type-C Cable Literally Box के अंदर हमें बस यही दो चीज़े देखने को मिलती है Keyboard and Type-C Cable जो कि Detachable Keyboard है and मतलब Unbox करते ही जो चीज मैंने आपर देखी मतलब यार कितरा चोटा Keyboard है यार सही में गाईस मतलब बहुत ही जादा यार चोटा Keyboard होता है 60% Keyboard मतलब मैं personally जो है पहली बार यहाँ पर 60% Keyboard देख रहा हूँ मतलब बहुत चोड़ा यार सही में बागी Box वगएर को साइड में रखते हैं जल्दी से बढ़ते हमारे Keyboard की तरफ अब Keyboard देख लो हमें कुछ इस तरीके का यहाँ पर देखने को मिल जाता है Overall मैं आपको बता हूँ तो भाई Build Quality बहुत ही जादा Solid है मतलब एकदम जबरदस्त कोई भी Flex नहीं है Keyboard के अंदर भाई साब एकदम Solid Build Quality के साथ में आता है केबल की Quality के बारें बात करें तो भाई Keyboard की Quality बारें जबरदस्त एकदम मतलब फुल वही कुछती लड़ने वाली Keyboard फुल तगड़ी Quality वाली Braided Keyboard आपको मिलती है and Type A to Type C वाली Keyboard है आपको मतलब इस Keyboard के साथ में Attachable है, Change करनी हो तो बाद में कर भी सकते हो कभी अगर यह खराब भी हो जाती है तो वैसे तो खराब ने हो कि तगड़ी Quality है बाई अब जैसे यह हमारा Keyboard यह हमारी Keyboard है तो यहाँ पर उपर की Left Side में हमें यहाँ पर Type C Port देखने को मिल जाता है जिसके की अंदर आपको यह Cable अपनी यहाँ पर लगा देनी है और दूसरी तरफ जो है वो हमारा USB है जिसको कि आप अपने PC में लगा सकते हो, Laptop अगरा जहाँ भी लगाने लगा सकते हो पागी यह बात होगी Physical Overview के बारे में अब जल्दी से इसको मेरे PC से Connect करते है और इसकी Light Shite आपको दिखा देते है जी हाँ, थोड़ी बहुत RGB मिल जाती है तो Keyboard मैंने Connect कर दिया और इसके अंदर बिसिकलिए मैं पर की RGB देखने को नहीं मिलती है इसके अंदर हमें RGB Zones देखने को मिलते है जैसे कि यल्लो हो गया, रेड हो गया, पर्पल हो गया, ब्लू हो गया और नमारा पिंक हो गया मेरे कहने का मतलब तो समझी कए होगे बहुत Keyboard Review करें मतलब कि जो अगर Key Red जल रही है तो वो Red में ही जलेगी आप इसका Color Chain नहीं कर सकते है मतलब कि पर की RGB नहीं मिलती है बट हाँ, इसके अंदर RGB effects मिल जाते है वो मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर भाई सब आपको खूब सार effect मिलेंगे टोटल 17 effect से आपको FnK को प्रेस करने और ये backspace इसको दबाते रहो अलग अलग effects आपको मिलते रहेंगे इसके अंदर जैसे कि ये देखो टेक है तो ऐसे total भाई 17 effect से मतलब 17 effect से लगा सकते हो भाई से मतलब कमी नहीं तुम effect लगाते रहो, effect खतम नहीं होने के अब जैसे बहुत सार effect होता जैसे कि ये देखो ये प्रेस करने में बटन जलेंगे तो इस तरीके से बहुत effect से भाई और हाँ आप इसकी brightness को भी control कर सकते है Fn key को प्रेस करना है ये दबाओ के तो देखो कम हो जाएगी और off भी हो जाएगी या फिर बढ़ा नहीं है तो इस बटन को दबाओ इससे बढ़ जाएगी अब ये सारी बाते होगो इसकी RGB के बारे में अब हम बढ़ते हैं कि actually इसके साथ में कैसी keys मिलती है कैसी feel मिलती है जब हम इसके उपर typing करते हैं या फिर gaming करते है तो पहले keys के बारे में बात कर लें देखो इसके अंदर हमें red switches देखने को मिल जाते हैं जो की overall मतलब सबस्यादा best माने जाते हैं और आपके उसके अंदर बिल्कुल भी noise नहीं आती है मतलब जिसको भी बिल्कुल वो इन keys का जो पूरा lifespan है वो है 50 million clicks का अब यह anti-sports कह रहा है तो मानी लेते हैं इतना होगा मतलब overall कहना यह चाहते हैं कि बढ़िया लंबा आपका साथ निभाएंगे अब बात कर लेते हैं अगर आप इसके उपर gaming अगेरा करते हैं यहाँ पर कैसा experience रहता है देखो overall जो आपका experience रहता है वो वैसा ही रहता है जैसे कि आपको normally एक mechanical gaming keyboard के साथ में रहता है and हाँ क्योंकि इसके साथ में red switches देखने को मिलते हैं तो noise level से यहाँ पर हमारे switches से वो काफी जादा यार कम हो जाते हैं साथी साथ वो जो elevation feeds मिलती है तो आप उसे साथ से यहाँ पर adjust कर सकते हैं अपने comfortable के साथ से आपको जिस तरीके से भी करना है and overall जो हमारा यहाँ पर experience रहता है वो काफी बढ़िया रहता है keys यहाँ पर हमारी काफी stable रहती है and एक्तम adequate force है इनका तो यह सब को सता MK 1200 Mini के बारे में वैसे company ने anti sports ने इसका एक upgraded version MK 1300 Mini और निकाल रखा और भाई कमाल बात सुनो मतलब MK 1300 Mini इसका upgraded version होना चाहिए बट उसके अंदर थोड़े बद फीचर्स cut down कर दिये तो यही ज़ादा बेटर है उसके मुकाबले अब बात कर लेते हैं भाई या price के बारे में जो की main चीज है तो देखो यह जो keyword है यह आपको 2000 से लेकर के 200 रुपे 2000 रुपीस से लेकर के 2200 रुपीस के बीच में इसी के आसपास में इसकी price रहती है lightning deal वगरा चल रही होते तो 2000 का मिल जाता है regular price में 200 का मिलता है अब बात यह आजाती है कि क्या यह 2200 रुपे के हिसाप से अच्छा है या फिर नहीं तो देखो वे इसके आसपास में और जादा कुछ खास options है भी नहीं market के अंदर यही आता है या फिर एक causing bite का आता है CBGK23 वो इससे लगबग 100 या 200 रुपे शायद कभी कभी महेंगा चलता है लेकिन आजकल वो out of stock चल रहा है तो वो थोड़ा से इससे better है क्योंकि उसके नदर परकी RGB मिल जाती है तो वो थोड़ा सा एक better option रहेगा बट वो अभी फिलाल तो stock में नहीं है तो अभी जादा कुछ options तो है नहीं तो आप इसी के साथ में जा सकते हो फिर से बतायता हो हर एक keyboard की link भाई description के अंदर है latest price को check out करो जब आप इस वीडियो को देख रहे हो और उसे साब से अपना buying decision मनाओ बागी तो गाईस इस वीडियो के अंदर बस इतने वीडियो को है लाइक ज़रू कर देना and comment करके बताओ भाई वीडियो आपको कैसी लगी and साथी साथ आप हमको जो Instagram की पर फॉलो कर सकते हो Discord server आप हमारा join कर सकते हो links आप लोग को मिल जाएगी नीचे description के अंदर बागी गाईस मिलेंगे एक और ने वीडियो के अंदर एक और ने गमाल के टोपिक के साथ में तब तक के लिए आरा Thanks for watching